आज इस video में हम CorelDRAW में passport size photo बनाना सीखेंगे। वैसे आमतौर पर लोग Photoshop में passport size photo बनाते हैं, लेकिन जिनको CorelDRAW सही चलाना आता है वो passport size photo CorelDRAW में ही बनाते हैं। चलिए आज हम भी सीख लेते हैं। सबसे पहले आपको CorelDRAW open करना है। हमने ये फ़ोटो यहाँ पर ले रखी है, इसको डिलीट करते हैं और जहाँ आपकी फ़ोटो रखी हुई है आपको वहाँ उस लोकेशन पर जाना है और फ़ोटो को ऐसे पकड़ के ड्रैग करके CorelDRAW के अंदर लेकर आ जाना है ऐसे, और यहाँ इसको ऐसे छोड़ देना है। ये हमारी फ़ोटो आ चुकी है, आप देख सकते हैं। अब सबसे पहला काम क्या है, आपको यहाँ पर आना है, साइड में टूल बॉक्स दिखाई दे रहे हैं, यहाँ से रेक्टेंगल टूल लेना है। रेक्टेंगल टूल लेने के बाद एक छोटा सा बॉक्स आपको बनाना है इस तरह का। उसके बाद यहाँ से इसको पिक टूल को लेना है और पिक टूल लेने के बाद अब आपको ये वाला जो आपने बॉक्स बनाया है इसको सेलेक्ट करना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही सेलेक्ट करेंगे यहाँ साइज का ऑप्शन ऑन हो जाएगा। वैसे आप यहाँ पर वैसे भी देख सकते हैं, लेकिन यहाँ आपको ऐसे साइज नहीं भरना, बल्कि पहले आपको इस बॉक्स को सेलेक्ट करना है, पकड़ना है। उसके बाद यहाँ साइज का ऑप्शन आएगा, यहाँ साइज डालना है 1.2, नीचे डालना है 1.5, ठीक है। साइज अच्छे से देख लीजिए, यही साइज होना चाहिए। उसके बाद आपको एंटर कर देना है। जैसे ही एंटर करेंगे परफेक्ट साइज आपके पास आ जाएगा। अब आपको फोटो को ऐसे पकड़ना है और शिफ्ट दबाकर इसको छोटे कर देना है ऐसे। शिफ्ट दबाकर करेंगे तो दोनों तरफ से अच्छे से छोटी हो जाएगी फोटो। उसके बाद इसको यहाँ रखेंगे लाकर, थोड़ा सा बड़ा करेंगे। अब आपको क्या करना है, दो तरीके हैं, या तो आप राइट क्लिक करें और यहाँ पावर क्लिप इनसाइड करें। फोटो के ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो पावर क्लिप इनसाइड का ऑप्शन ऑन हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं यहाँ से ना करें, यानी आपको यहाँ से मिल नहीं रहा है, तो आपको क्या करना है, यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑब्जेक्ट, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ दिखाई देगा पावर क्लिप, इस पर क्लिक करना है। प्लेस इनसाइड, इस पर क्लिक करना है। या आप यहाँ से राइट क्लिक करेंगे फोटो के ऊपर और पावर क्लिप इनसाइड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ फोटो के इस साइज़ के ऊपर जो साइज़ आपने लिया है बॉक्स, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ये फोटो आपका इसके अंदर फिट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे या तो डबल क्लिक करना है या फिर आपको क्या करना है, कंट्रोल दबाकर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आप इस बॉक्स के अंदर आ जाएंगे जहां आपकी फोटो आ गई है। यहां से आपको फोटो को थोड़ा सा बड़ा करना है, अपने हिसाब से एडजस्ट करना है जैसा आप बनाना चाहते हैं। इस तरीके से हम जैसे इसको एडजस्ट कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं हमने इसको एडजस्ट कर लिया है। इसको इस तरह सेट करने के बाद आपको कंट्रोल प्रेस करके कीबोर्ड से कहीं भी बाहर क्लिक कर देना है। जैसे हम कंट्रोल प्रेस किया और यहाँ क्लिक कर दिया, ऐसे आप इसमें बिल्कुल सही करके इसको बाहर आ जाओगे। अब आपको क्या करना है, फोटो तो आपकी रेडी हो गई है, लेकिन आप देख रहे हैं इसका बॉर्डर अभी बहुत कम है। इसका बॉर्डर देने के लिए कीबोर्ड से एफ ट्वेल्व, एफ बारह प्रेस करना है। अगर आपके यहाँ एफ बारह नहीं आ रहा है तो आप डायरेक्ट यहाँ से ये आपको ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करके भी कर सकते हैं।
जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से टू पॉइंट का साइज़ कर देंगे। अब इसका कलर ब्लैक हो रहा है आउटलाइन का, बॉर्डर का। इसका बॉर्डर जो है हम चाहते हैं कि ये और कलर का हो जाए, तो ये वाला कलर इसमें डाल देते हैं। ये आप देख लीजिए हमारा फोटो एक रेडी हो गया है। अब हम चाहते हैं इसके छः सात दस बारह बीस फोटो बनाएं, तो उसके लिए आपको क्या दो तरीके हैं। पहला तरीका, आप कीबोर्ड से प्लस दबाएंगे तो इसकी कॉपी हो जाएगी और फिर आप इसको फोटो को ऐसे इधर ड्रैग करेंगे और कंट्रोल प्रेस कर लेंगे ऐसे, तो ये यहाँ पर ऐसे आ जाएगा। लेकिन अगर आप इससे भी एडवांस तरीका जानना चाहते हैं तो एडवांस तरीका ये है कि आप फोटो को सेलेक्ट करेंगे और इधर ऐसे स्क्रॉल करेंगे, फोटो को ऐसे खींचेंगे, कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस कर लेंगे। उसके बाद जैसे ही यहाँ फोटो को ले आएंगे अलग, अभी देख सकते हैं आप फोटो की सिर्फ आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है, फोटो वहीं पर रखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, लेफ्ट वाला बटन दबाकर तो आप इसको यहाँ खींच कर लाए हैं, अब आप राइट वाला बटन भी यहाँ पर एक साथ दबा देंगे तो इससे क्या होगा, इस फोटो की कॉपी यहाँ पर भी आ जाएगी। ऐसे ही आप इन तीनों को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोबारा फिर आप ऐसे पकड़ेंगे और ऐसे ड्रैग करेंगे और कीबोर्ड से राइट लेफ्ट दोनों बटन एक, एक साथ प्रेस कर देंगे। अगर गैप कम दिखाई दे रहा है तो गैप आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से। अभी आपके छः फोटो रेडी हो गए हैं। आप चाहें तो इनको print कर सकते हैं। print करने के लिए कंट्रोल पी पे क्लिक करेंगे। अगर कंट्रोल पी से नहीं हो रहा है तो आप यहाँ डायरेक्ट फाइल पे आएंगे और फाइल पे आने के बाद नीचे ऑप्शन दिया है print, आप देख सकते हैं, print पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंट्रोल पी करते हैं या print पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ से पेज सेटअप करेंगे। सबसे पहले आपको अपना प्रिंटर सेलेक्ट करना है। हमारा प्रिंटर एप्सन एल बत्तीस दस है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ करंट पेज करना है, ठीक है, ताकि आपका अगर आपकी फाइल में चार पांच पेज हैं आपका और अलग से कोई पेज ना आ पाए। करंट पेज को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ प्रेफरेंस पे आएंगे। उसके बाद यहाँ से आपको सबसे पहले ए फोर सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपको कलर सेलेक्ट करना है। प्लेन पेपर की जगह आपको फोटो पेपर या फिर एप्सन अल्ट्रा गैलेक्सी पेपर, ये वाले पेपर सेलेक्ट कर लेने हैं ताकि क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी आ जाए। और उसके बाद यहाँ आपको दिखाई दे रहा है print प्रीव्यू, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से ओके पे क्लिक कर देना है, फिर अप्लाई पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपको ओके दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने print प्रीव्यू हो जाएगा। ये बता रहा है कि आपका एप्सन प्रिंटर ऑन नहीं है, फिर मुझे print नहीं करना है इसलिए मैं इसको यहाँ से सो कुछ इस तरीके से आप छः फोटो रेडी कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा फोटो बनाने हैं तो आप यहाँ से इनको ड्रैग करके ऐसे लाएंगे, नीचे ऐसे छोड़ देंगे, फिर ऐसे लाएंगे, यहाँ पर ऐसे छोड़ देंगे। अब चाहें तो इनकी ऐसे कॉपी करेंगे और यहाँ से इनको ऐसे रख देंगे। तो इस तरीके से आप चाहें तो जितने फ़ोटो क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है, वीडियो पसंद आया है, आपको कुछ सीखने को मिला है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाते रहें।